देखिए, इस वीडियो में मैं आपको आचार्य चाणक्य की दंड नीति के सूत्र बताऊंगा और आपको यह समझाऊंगा कि हमें अपने दुश्मनों को कुचलना कैसे चाहिए। सबसे पहला सूत्र है सर्वो दंड जितो लोको दुर्लभो ही शुचिर न रहा। देखिए, दुनिया में जितने भी काम किए जाते हैं सब के सब एकदम सही तरीके से किए जाना चाहिए और ये सारे के सारे काम सही तरीके से केवल और केवल तभी होते हैं और केवल और केवल तभी करवाए जा सकते हैं जब लोगों को ये बात बहुत अच्छी तरह से मालूम हो कि अगर आपने किसी गलत तरीके का इस्तेमाल किया या कि फिर अनजाने में या जानबूझकर आपसे कोई गलती हो जाती है तो फिर आपको उसके नुकसान की भरपाई करना ही पड़ेगी। अब सवाल ये उठता है कि अगर कोई इंसान जानबूझकर गलती कर रहा है या कि फिर अगर वो गलत तरीकों का इस्तेमाल कर रहा है और उसको सज़ा मिल रही है तो ये बात तो एकदम जायज़ है। अगर कोई इंसान गलती से गलती करता है तो फिर उसकी सज़ा उसे क्यों मिलना चाहिए? वो चीज़ तो गलती से हुई है। इस चीज़ को समझने के लिए आप एक एग्जाम्पल देख लीजिए। मान लेते हैं आपकी एक कंपनी है और आपने एक बंदे को अपने यहाँ नौकरी पर रखा। आपने उसको करने के लिए एक काम दिया और वो बंदा जब उस काम को करने के लिए गया तो वो उस काम को इस तरह से कर कर आया कि आपका बहुत सारा नुकसान हो गया। अब देखिए, आपने बहुत सारे मोटिवेशनल वीडियोस देखे होंगे। जरा सा अपने दिल पर हाथ रखकर बताइए कि जब वो बंदा आपके सामने आएगा तो क्या आप उससे ये कहोगे कि तुम कभी भी हारते नहीं हो, या तो जीतते हो या सीखते हो, या कि फिर आप उसे पहली बार में ही समझा दोगे कि देखो भैया, हमें ऐसे लोग चाहिए जो काम को सही तरीके से कर सकते हो, हमें बाजीगर नहीं चाहिए। ये हो गई एक चीज। दूसरी चीज देखिए, आप ये भी समझिए कि किसी भी काम को करने के कुल मिलाकर चार तरीके होते हैं, जिसमें से सबसे पहला तरीका होता है सही तरीका, दूसरा तरीका होता है गलत तरीका, तीसरा तरीका होता है उचित, यानी कोई ऐसा काम जो भले ही चाहे सही नहीं हो पर उसे करने में समझदारी है, और चौथा तरीका होता है अनुचित, यानी ऐसा काम जो ना तो करने में सही है ना ही जिसे करने में कोई समझदारी है। और अगर आप किसी एक तरीके से बंध कर ही काम करते हैं तो फिर आप चाहे कितनी भी मेहनत क्यों ना कर लीजिए और चाहे कितना भी दिमाग क्यों ना लगा लीजिए, होना आपको नुकसान ही है। अब सवाल ये उठता है कि अगर गलत तरीके का इस्तेमाल किया जा रहा है या अगर अनुचित तरीके का इस्तेमाल किया जा रहा है तो उससे तो नुकसान होगा और ये बात समझ में भी आती है, पर अगर कोई इंसान केवल सही तरीके का इस्तेमाल करता है या कि फिर अगर केवल उचित तरीके का ही इस्तेमाल करता है तो फिर उसको नुकसान कैसे हो सकता है? इस चीज को जरा सा एग्जाम्पल से समझकर भी देख लीजिए।
देखिए, आप किसी भी धर्म की किताब उठाकर देख लीजिए, सभी में यह चीज लिखी हुई है कि हमें हमेशा जरूरतमंदों की मदद करना चाहिए और इसलिए करना चाहिए क्योंकि यही जिंदगी जीने का सही तरीका होता है। पर अगर आप जरूरतमंदों की इतनी ज्यादा मदद करने लग जाएं कि आप अपने परिवार की जिम्मेदारियों को आसानी से नहीं उठा पाएं, तो आपका तरीका केवल सही ही है, उचित नहीं है। और इसी तरह से अगर आप ये सोचने लग जाएं कि अगर मैं किसी की भी मदद नहीं करूं तो मैं अपने परिवार वालों के लिए ज्यादा कुछ कर पाऊंगा, तो आपका तरीका केवल उचित ही है, सही नहीं है। अब सवाल ये उठता है कि जब पूरी तरह से केवल सही और केवल उचित तरीका भी सही नहीं है तो फिर क्या करना चाहिए? और देखिए, इसका सीधा-सीधा जवाब यह है कि पूरी तरह से गलत और पूरी तरह से अनुचित तरीकों को छोड़कर बाकी के सभी तरीकों में बीच का रास्ता इस्तेमाल करना चाहिए। इस चीज को जरा सा एग्जाम्पल से समझकर भी देख लीजिए। देखिए, समय के साथ साथ महाराज कर्ण को फिर सब कुछ मालूम चल ही चुका था और भगवान श्री कृष्ण ने उनसे यह भी कहा था कि आप हमारी तरफ आ जाइए, आप अधर्म का साथ क्यों दे रहे हैं। पर महाराज कर्ण ने यह किया कि उन्होंने दोस्ती की खातिर दुर्योधन का साथ दिया और ये जो बात जो थी ये केवल सही ही थी, उचित नहीं थी। पर अगर महाराज कर्ण पांडवों की तरफ आ जाते तो ये बात केवल उचित ही होती, सही नहीं होती। और इसीलिए महाराज कर्ण को बीच का रास्ता चुनना चाहिए था, यानी वो रास्ता जो सही भी होता और उचित भी होता। यानी महाराज कर्ण को असल में यह करना चाहिए था कि उन्हें भगवान श्री कृष्ण का ऑफर ले लेना चाहिए था और साथ ही साथ उनके सामने ये एक रिक्वेस्ट कर देना चाहिए थी कि साहब, मुझे केवल दुर्योधन से लेना देना है, दुर्योधन को कुछ भी नहीं होना चाहिए। और ये जो कुछ भी है ये कैसे होता, इस बात पर मुझे, आपको या महाराज कर्ण को दिमाग लगाने की कोई जरूरत ही नहीं थी। भाई, मुझ में तुझ में है भेद यही, मैं नर हूं तुम नारायण हो, मैं हूं संसार के हाथों में, संसार तुम्हारे हाथों में। ये चित्र जो आप स्क्रीन पर इस वक्त देख रहे हैं, मैं चाहता हूं कि आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसके ऊपर बहुत गहराई से विचार कीजिए। विचार कीजिए और विचार करने से मतलब यह है कि आप अपने दिमाग का इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि धन की देवी लक्ष्मी जो हैं ये केवल उसी के पास आती हैं जिसे सही मौके पर, सही तरीके से, सही बात सही इंसान से कहना आती है। और किस्मत जो है ये उसी इंसान का साथ देती है जो अपने दिमाग का सही इस्तेमाल सही तरह से करना जानता है। और ये जो कुछ भी समझाया हुआ है इसका प्रमुख श्लोक भी देख लीजिए, जो है अधीते यह इदम नित्यम नीति शास्त्रम शृणोति चा ना पराभव मापनोति शक्रादपि कदाचन। यानी वो इंसान जो नीति शास्त्र को सुनकर, समझकर, सीखकर अपने खून में उतार लेता है, उसका सामना फिर चाहे कितने भी ताकतवर दुश्मन से क्यों ना हो जाए, उसकी हार नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? इसलिए नहीं हो सकती क्योंकि वो इंसान जो नीति शास्त्र को अपने खून में उतार चुका है, उसके पास किसी भी काम को करने के कम से कम आठ तरीके और हर तरीके की काट होती ही होती है। ये हो गई एक चीज। दूसरी चीज देखिए, आप ये भी समझिए कि ये आचार्य चाणक्य की दंड नीति है, जिसका पूरा का पूरा खेल कुल मिलाकर दो चीजों पर टिका हुआ है, जिसमें से पहली चीज है राज्य की रक्षा करना और दूसरा है प्रजा का पालन करना। इस चीज को जरा सा ऐसे समझकर देख लीजिए कि अगर आप एक आदमी हैं तो आपके कुल मिलाकर दो काम होते हैं, जिसमें से पहला काम है अपने परिवार की रक्षा करना और दूसरा काम होता है अपने परिवार का पालन पोषण करना। तीसरा काम कुछ भी नहीं होता। अब देखिए, ये दोनों काम जो हैं, इन दोनों ही कामों को धर्म बताया गया है और यह भी बताया गया है कि इस धर्म का पालन करने के लिए जो भी करना पड़े उसे करना चाहिए। और इस बात को जिस सूत्र में कहा गया है वो है तत्पापम अपि न पापम यत्र महान धर्मानुबंधः। अब सवाल ये उठता है कि भाई हमें कैसे मालूम चलेगा कि किस इंसान को हमेशा बचाना ही बचाना है और किस इंसान को हमेशा नुकसान ही नुकसान पहुंचाना है। और इसका सीधा सीधा जवाब आचार्य चाणक्य ने अपने अगले सूत्र में दिया हुआ है, जो है राज्ञो ही दुष्ट निग्रह शिष्ट परिपालनम च धर्मः। इस चीज को जरा गहराई से समझने की कोशिश कीजिए। देखिए, कोई भी बंदा हो, जब वो आपको आखिरी नुकसान पहुंचाता है तो ऐसा कभी भी नहीं हुआ होता है कि अब तक तो वो आपका भला ही चाह रहा था, आज अचानक से वो आपका बुरा सोचने लग गया। देखिए, ज्यादातर लोग आपके साथ इसलिए जुड़ते हैं ताकि वो आपका इस्तेमाल कर कर अपना कुछ फायदा निकाल सकें और उन्हें इस बात से कोई भी मतलब नहीं होता कि अपना फायदा निकालने के लिए आपका कितना नुकसान हो रहा है। होता यह है कि जब वो इस काम को कर रहे होते हैं तो वो कदम कदम पर बहुत सारे हिंट्स छोड़ते हैं, पर क्योंकि आप इन हिंट्स पर ध्यान नहीं देते, इसीलिए इतनी बड़ी चीज आपको दिखाई ही नहीं देती। और जब ये बात दिखाई दे जाती है उस वक्त तक बहुत ज्यादा देर हो चुकी होती है। आप सभी लोग जिन्होंने मोहब्बत में धोखा खाया है, आप इसी वक्त कमेंट में लिख देना कि ये जो बात कही गई है ये ब्रह्म सत्य है। और इसीलिए आचार्य चाणक्य कहते हैं, मित्रो अमित्रो दंड नीत्यामायत्तः।
यानी जितनी सावधानी और कठोरता के साथ आप अपने दुश्मनों के साथ पेश आते हैं, उतनी ही सावधानी आपको अपने दोस्तों के साथ भी रखना चाहिए और अगर वो गलती करें तो उनके साथ उसी कठोरता से पेश आना चाहिए। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि इस बात की कोई गारंटी है ही नहीं कि वो बंदा जो आज आपका बहुत ही अच्छा दोस्त है, कल भी वो आपका इतना ही अच्छा दोस्त बना रहेगा। दूसरी चीज देखिए, आप ये भी समझिए कि वो बंदा जो आपका बहुत ही अच्छा दोस्त है तो उसे आपकी सभी अच्छी, सभी बुरी और सभी कमजोरियां बहुत अच्छी तरह से मालूम होती हैं और इस तरह का बंदा जब दुश्मनी पर उतरता है तो बहुत ही बुरा नुकसान पहुंचाता है। और देखिए, इसीलिए खास लोगों को यह बात मालूम चलते रहना चाहिए कि वो कभी भी आम हो सकते हैं। दंड नीतिम धितिष्ठन प्रजाः संरक्षति। अगला सूत्र, और इसमें आचार्य चाणक्य कहते हैं दंडः संपदा योजयति, यानी वो बंदा जो सावधानी से चलता है और कठोरता का पालन करता है, वही और केवल वही अपने आप को, अपने परिवार को और अपनी रोजी रोटी को बचा कर रख पाता है। अगला सूत्र, और इसमें आचार्य चाणक्य कहते हैं दंडाभावे मंत्री वर्गा भावः, और आप इसके भावार्थ को समझिए। देखिए, जब किसी इंसान का बुरा वक्त आता है तो वो लोग तक जो उसे पलकों पर बिठाकर रखा करते थे, वो लोग भी उसे जूते की नोक पर ले आते हैं। और ऐसा नहीं हो, इससे बचने का कुल मिलाकर एक तरीका होता है कि आपके दुश्मनों के सामने भी और आपके दोस्तों के सामने भी आपका भौकाल होना चाहिए। अब सवाल ये उठता है कि अपना भौकाल बनाते कैसे हैं। और देखिए, ये chanakya niti का मेरा सबसे पसंदीदा श्लोक है, पात्रे त्यागी गुणे रागी समविभागी च बंधुषु शास्त्रे बौद्धा रणे योद्धा सा वै पुरुष उच्यते। यानी वो जो सही आदमी की पहचान करना जानता है और उसके लिए अपना सब कुछ छोड़ने के लिए तैयार है, वो जो अपने अंदर की सभी अच्छी क्वालिटीज को लगातार बढ़ाता ही चला जाता है और वो लोग जिनमें वो अच्छी क्वालिटीज हैं उनका सम्मान करता है, वो जो जो कुछ भी कमाता है पूरा का पूरा अपने परिवार में बांट देता है, वो जो शास्त्रों का ज्ञान रखता है यानी जिसकी सब्जेक्ट नॉलेज कमाल की है, और वो जो शस्त्र कला में यानी युद्ध विद्या में निपुण है, वही सच्चे अर्थों में पुरुष कहलाता है। अब सवाल ये उठता है कि हम अपने अंदर इन क्वालिटीज को किस तरह से पैदा कर सकते हैं। और देखिए, इसका बहुत ही ज्यादा आसान तरीका है। आप हर दिन केवल एक घंटा योग कीजिए और चार घंटा पढ़ाई कीजिए और आप देख लेंगे कि आपके अंदर ये क्वालिटीज अपने आप पैदा होना शुरू हो जाएंगी। अब देखिए, ये बात जो कही गई है, इस चीज को समझने के लिए आप जरा से ये तीन एग्जाम्पल्स देख लीजिए।
मान लेते हैं आप स्टूडेंट हैं और स्कूल में या कॉलेज में पढ़ते हैं और हर दिन आप एक घंटा योग करते हैं और चार घंटा पढ़ाई करते हैं। बताइए, स्टूडेंट्स के सामने भी और टीचर्स के सामने भी आपका भौकाल होगा कि नहीं होगा? दूसरा एग्जाम्पल, मान लेते हैं आप कहीं पर नौकरी करते हैं और आप अपने अंदर की अच्छी क्वालिटीज को लगातार बढ़ाते भी चले जाते हैं और आपकी सब्जेक्ट नॉलेज भी कमाल की है। बताइए, आपके कलीग्स के सामने भी और आपके बॉस के सामने भी आपका भौकाल होगा या नहीं होगा? तीसरा एग्जाम्पल, और देखिए युद्ध कला में साम, दाम, भेद और दंड, ये चारों चीजें ही आ जाती हैं। अगर आप एक बिजनेसमैन हैं और अगर आप युद्ध कला में निपुण हैं और अगर आपकी सब्जेक्ट नॉलेज कमाल की है, बताइए आपके साथ वालों में और आपके कॉम्पिटिटर्स में आपका भौकाल होगा या नहीं होगा? देखिए, आचार्य चाणक्य की दंड नीति जो है वो ये है कि गरीब और कमजोर लोग हमेशा दबाए ही जाते हैं और इसीलिए हमें हर संभव वो कोशिश करना चाहिए कि जिससे हम गरीबी को और कमजोरी को अपने से दूर रख सकें। और इसके लिए हमें अपना धन और अपनी शक्ति लगातार बढ़ाने की कोशिश करते ही रहना चाहिए। और ये कोशिश जो है ये लगातार इसी तरह से चलती रहे, इसके लिए हमें ये करना चाहिए कि वो लोग जो हमें नुकसान पहुंचा रहे हैं या कि फिर वो लोग जो हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं या कि फिर वो लोग जो हमें नुकसान पहुंचाने के बारे में सोच भी रहे हैं, उन्हें अपने रास्ते से हटाते चले जाना चाहिए। जैसा कि आचार्य चाणक्य ने कहा भी है, दंडे प्रतीयते वृत्ति ही, यानी आपका सर्वाइवल जो है ये केवल और केवल इस बात पर टिका हुआ है कि आप कितने स्ट्रिक्ट हो। अब सवाल ये उठता है कि स्ट्रिक्ट होने से क्या मतलब है, और देखिए स्ट्रिक्ट होने से मतलब ये है कि वो सभी लोग जो हमें नुकसान पहुंचा रहे हैं, नुकसान पहुंचा सकते हैं या नुकसान पहुंचाने के बारे में सोच भी रहे हैं, फिर चाहे वो कोई भी क्यों ना हो, उनसे निपटने में किसी भी तरह की कोई भी ढिलाई नहीं बरतना चाहिए। और जिस हिसाब से जो भी उनकी गलती है उसी के हिसाब से उन्हें सजा जरूर देना चाहिए। जैसा कि आचार्य चाणक्य कहते हैं, वधो अर्थ ग्रहणम चैव परिक्लेश स्तथैव च इति दंड विधानज्ञैर्दंडो अपि त्रिविधः स्मृतः। देखिए, तीन तरह के दंड बताए गए हैं, जिसमें से सबसे पहला होता है तकलीफ देना, यानी डांटना, फटकारना, मारना, पीटना या जेल में भेज देना। दूसरा होता है अर्थदंड, यानी आपसे यह गलती हो चुकी है, अब आप इतना फाइन भरिए। तीसरा होता है प्राणदंड, और इसमें सामने वाले की जान ले ली जाती है। अब देखिए, आचार्य चाणक्य ये कहते हैं कि एक राजा को अपनी राज्य व्यवस्था सही तरह से चलाने के लिए इन तीनों प्रकार के दंडों को सही तरह से, सही समय पर और सही परिमाण में इस्तेमाल करना चाहिए। और अगर ऐसा नहीं करेंगे तो पूरी की पूरी राज्य व्यवस्था जो है ये पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगी।
इस चीज को जरा सा ऐसे समझकर देख लीजिए कि आप एक राजा हैं और जो कुछ भी काम आप करते हैं, यानी अगर आप स्टूडेंट हैं तो पढ़ाई लिखाई, प्रोफेशनल हैं तो नौकरी और बिजनेसमैन हैं तो बिजनेस, ये आपकी राज्य व्यवस्था है। अब अगर आप ये चाहते हैं कि आपकी राज्य व्यवस्था जो है, यानी जो काम भी आप करते हैं ये सही तरह से चलता रहे, तो इसके लिए ये बहुत ही ज्यादा जरूरी है कि आप नुकसान पहुंचाने वाले लोगों को अपने से दूर करें और उन्हें दूर ही रखें। इस चीज को जरा सा समझ भी लीजिए। देखिए, आपको ना केवल ऐसे लोगों से बचने की कोशिश करना चाहिए जो आपको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, आपको ऐसे लोगों से बचने की भी पूरी पूरी कोशिश करना चाहिए जो आपका बहुत ही ज्यादा फायदा चाहते हों। और देखिए, इस तरह के लोगों से बचने के कुल मिलाकर दो तरीके होते हैं, जिसमें से पहला तरीका तो ये होता है कि आप इस तरह के लोगों को खुद नुकसान पहुंचा दो और उन्हें अपनी जिंदगी से दूर कर दो, या कि फिर आप में यह काबिलियत होना चाहिए कि आप उस तरह के लोगों से बहुत ही अच्छे कॉन्टैक्ट्स बना सको जो इन नुकसान पहुंचाने वाले लोगों को बहुत अच्छी तरह से नुकसान पहुंचा सकें। इसके अलावा भी देखिए, बड़े लोगों से कांटेक्ट होने का फायदा यह होता है कि हम इन लोगों की मदद लेकर अपने से ज्यादा ताकतवर दुश्मन को हरा पाते हैं। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि केवल काबिलियत होना ही सब कुछ नहीं होता, कॉन्टैक्ट्स होना भी बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। यानी अगर आप काम के आदमी को जानते हो तो फिर आपकी ताकत उतनी ही हो जाती है जितनी उस काम के आदमी की मानी जाती है। ये हो गई एक चीज। दूसरी चीज देखिए, आप ये भी समझिए कि केवल कॉन्टैक्ट्स होने से ही सब कुछ नहीं हो जाता, काबिलियत होना भी बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। यानी आपके पास चाहे कितने भी काम के आदमी क्यों ना हो, अगर आप में काबिलियत नहीं है तो देखिए पोजीशन तो आपको मिल ही जाएगी, पर फिर भी आप उन काम के लोगों से कोई काम का काम नहीं निकलवा पाओगे। ये हो गई दूसरी चीज। तीसरी चीज देखिए, जैसा कि मैंने कहा कि आपका सर्वाइवल इस बात पर टिका हुआ है कि आप अपने दुश्मनों के लिए कितने ज्यादा स्ट्रिक्ट हो। यानी अगर किसी ने आपको नुकसान पहुंचाया है या नुकसान पहुंचाने की कोशिश भी करी है तो फिर वो चाहे कोई भी क्यों ना हो, उसे उसकी सजा मिलना ही मिलना चाहिए और इस बात में बाल बराबर का भी फर्क नहीं किया जा सकता। देखिए, ज्यादातर लोग जो होते हैं ये अपने खुद के दुश्मन होते हैं। भाई, अगर आप एक स्टूडेंट हो तो आप इस बात को बहुत अच्छी तरह से जानते हो कि आपको पढ़ाई करना ही करना चाहिए और अगर आप नहीं कर रहे हो तो आप अपने आप को नुकसान पहुंचा रहे हो। इसी तरह से अगर आप कहीं पर नौकरी करते हो या बिजनेस करते हो तो आप इस बात को बहुत अच्छी तरह से जानते हो कि आपको अपनी सब्जेक्ट नॉलेज लगातार बढ़ाना चाहिए और अपना काम बहुत ही मेहनत के साथ करना चाहिए, और अगर आप ऐसा नहीं करते तो आप अपने आप को खुद नुकसान पहुंचा रहे हो।
मान लेते हैं आप एक स्टूडेंट हैं और आपने ये डिसाइड किया कि मैं हर दिन चार घंटे पढ़ाई करूंगा। दिन भर में कुछ ऐसा हुआ कि आपको टाइम ही नहीं मिला, यानी चाहे अनजाने में ही सही आपने अपने आप को या कि फिर अगर कहा जाए कि आपने अपनी राज्य व्यवस्था को नुकसान पहुंचाया है, बताइए आपको सजा मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए? अब देखिए, इसका सीधा सीधा जवाब तो हाँ ही है, पर इसी से फिर दो सवाल और निकल कर आते हैं कि सजा क्या होगी और वह सजा कौन देगा। देखिए, सजा जो है ये आप खुद ही अपने आप को देंगे, पर यह सजा क्या होगी ये आपको खुद ही डिसाइड करना पड़ेगा। मैं आपको अपना तरीका बता देता हूं। देखिए, 1997 से, यानी जब मैं टेंथ क्लास में था तब से लेकर आज तक मैं हर दिन कम से कम ढाई घंटा स्टडी करने की कोशिश करता हूं, और जब तक मैं ढाई घंटे की स्टडी नहीं कर लेता तब तक मैं रात का खाना नहीं खाता। अब सवाल ये उठता है कि खाना खाने के बाद भी तो पढ़ा जा सकता है। बिल्कुल पढ़ा जा सकता है, पर जब तक आप किसी चीज को अपने पेट से नहीं जोड़ देते तब तक ना तो उस काम में मेहनत होती है, ना ही सेल्फ डिसिप्लिन आता है। और इसके लिए आचार्य चाणक्य ने सेल्फ डिसिप्लिन की इंपॉर्टेंस बताई है, जो है स्वे स्वे कर्मण्यभिरतः संसिद्धिम लभते नरः। और देखिए, इसी बात को बहुत सालों के बाद स्वामी विवेकानंद जी ने भी कहा हुआ है कि आप कोई एक काम पकड़ो और उस काम में अपनी पूरी जिंदगी लगा दो, और जब आप उस काम पर अपनी पूरी जिंदगी लगा दोगे तो वो काम आपकी जिंदगी बना देगा। देखिए, आप अपनी जिंदगी में चाहे किसी भी सक्सेसफुल इंसान का एग्जाम्पल लेकर देख लीजिए, ऐसा हो सकता है कि उसके अंदर बहुत सारी अच्छी क्वालिटीज नहीं हो, पर एक क्वालिटी सभी में दिखेगी कि वो सभी लोग डिसिप्लिन्ड होंगे, टाइम के हिसाब से नहीं, काम के हिसाब से। और आचार्य चाणक्य की यह दंड नीति जो है, इसका कुल मिलाकर सार इतना है कि अपनी कमजोरियों को और अपने दुश्मनों को कभी भी दबा कर नहीं रखना चाहिए, इन्हें हमेशा कुचल कर रख देना चाहिए। यानी अगर आप अपने जीवन के उच्चतम लक्ष्य को हासिल करना चाहते हो तो फिर न केवल आपको अपने लक्ष्य को अपने दुश्मनों से बचाना पड़ेगा, बल्कि आपको अपने लक्ष्य को अपनी कमजोरियों से भी बचाना पड़ेगा। एक चीज और भी है जिसकी तरफ मैं आपका ध्यान खींचना चाहता हूं। देखिए, chanakya Niti पर बहुत सारे वीडियोस बने हुए हैं और अगर उन सभी वीडियोस को देखा जाए तो एक जनरल सा सेंस ये डेवलप होता है कि अगर आप chanakya Niti फॉलो करते हैं तो आपको पहले बुरा बनना पड़ेगा, आप तभी सफल हो पाएंगे और लोग आपके तलवे चाटेंगे। पर chanakya Niti जो है ये ऐसी बिल्कुल भी नहीं है।
chanakya niti जो है वो असल में ये है कि हम ये चाहते हैं कि हम तरक्की करें और हम जेन्युइनली ये भी चाहते हैं कि आप भी तरक्की करो और हम दोनों एक दूसरे का साथ देकर साथ में तरक्की करें। पर अगर आपने कुछ इस तरह का सोच रखा है कि हम दोनों में से कोई एक ही सरवाइव करेगा, तो फिर आप मेरी मजबूरी को समझिए, मुझे ही सरवाइव करना पड़ेगा और मैं ही सरवाइव करूंगा। यानी अगर तकलीफ देना पड़ी तो तकलीफ जरूर देंगे, पर अप्रोच जो है वो डॉक्टर वाली होगी। अगर आप मसल्स की तरह पेश आओगे तो हम आपको प्रोटीन देंगे, पर अगर आप कैंसर की तरह पेश आओगे तो हम आपको काट देंगे। आत्मनि रक्षिते सर्वम रक्षितम भवति। एक चीज और भी है जो कि मैं आपको बताना चाहता हूं। देखिए, आचार्य चाणक्य की शत्रु नीति, युद्ध नीति और भेद नीति जो है, इनका फायदा आप तब तक नहीं उठा सकते जब तक कि आप विद्या नीति को अपने खून में नहीं उतार लेते। इसके साथ मैं अपनी बात खत्म करता हूं। आपने मुझे इतना समय दिया, थैंक यू वेरी मच।